Nkrj Bharat News से मैं नरेंद्र कुमार। अगर हम बात करें राजस्थान के alwar loksabha chunav की, तो यहाँ से bhupendrayadav Bharatiya Janata party के प्रत्याशी हैं और ललित यादव कांग्रेस के प्रत्याशी हैं। यहाँ मेरे साथ जो पब्लिक जुड़ी हुई है, हम उनसे पूछेंगे कि क्या बाहरी का जो मामला है वो है या नहीं है। अ, सबसे पहले हम आपका नाम जानना चाहेंगे।
कृष्ण कुमार नाम है।
कृष्ण जी, अ, बाहरी का जो मुद्दा आरोप लगाया जा रहा है, बाहरी है bhupendrayadav, तो बाहरी है या भारी है, इसमें दो, दोनों में क्या अंतर है?
देखो जी, ये तो क्या है, कांग्रेस प्रोपगंडा फैला रही है, इनके पास मुद्दे कुछ है नहीं, तो इसलिए ये प्रोपगंडा फैला रही है कि ये बाहरी है। हो सकता है वो हमें सुनने में फ़र्क हो, वो भारी बता रहे हो इसको, और एक्चुअली ये भारी भी हैं, क्योंकि ये, ये समझो कि केंद्र सरकार में सा-, अमित शाह जी, नरेंद्र मोदी, अमित शाह, राजनाथ के बाद चौथे नंबर पे इन्हीं का नाम है, और ये वास्तव में भारी नेता हैं, वो सही कह रहे हैं। हो सकता है हमारे कानों में भारी सुन रहा हो, वो भारी बता रहे हो, बाद में वो कहेंगे जीतने के बाद अगर हम तो भारी बता रहे थे, आप लोगों ने ही गलत सुना। तो इसलिए मैं पत्रकार जी पहले ही कह देता हूँ कि हो सकता है हमारे कानों में थोड़ा सा गड़बड़ हो, तो वो भारी है।
बहुत सारे लोग कहते हैं कि मोदी ने क्या किया, तो ऐसे कौन-कौन से मुद्दे हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी आगे दिखाई देती है?
देखो जी, मैं बताऊं, मैं जब पढ़ता था स्कूल में, छोटा था, मैंने कभी स्कूलों में बजट आता नहीं देखा। उल्टा मास्टर जी जो होते थे या गांव के जुम्मेदार लोग होते थे, वो कहते थे भाई फलाने लंबड़दार तुम्हारी माँ मर गई है तो उसके बदले में एक यहाँ कमरा बना दो, बच्चे पढ़ लेंगे। भाई फलाने सरपंच आप ये दान करके कमरा, मतलब दान में ही सब कुछ चलता था। शिक्षा के लिए कोई बजट नहीं था, दान में ही सब कुछ चलता था। आज आप देख लो, जब से यहाँ वसुंधरा सरकार आई थी 2004, जब से स्कूलों में बजट देना शुरू किया, उसके बाद नरेंद्र मोदी आए 2014 में, तो एक पीएम श्री योजना चल रही है, आपको पता हो तो, स्कूलों के लिए, जिसमें जो स्कूल चिन्हित होते हैं उनको 1 करोड़ रुपए अलग बजट दे रहे हैं, एक एक करोड़ रुपए अलग से दे रहे हैं। तो आपको पता है, उसके बाद शिक्षा में आजकल मास्टर भी पूरे हैं, ठीक है, स्कूल में बिल्डिंग भी पूरी है, लाइब्रेरियां भी खुल रही हैं, कंप्यूटर रूम भी खुले हुए, सब सुविधाएं हो रही हैं। कांग्रेस राज में ये था ही क्या?
एक बात और बताइए, शिक्षा नीति आती रहती है, 2020 की भी शिक्षा नीति आई, ऐसे में मैं ये पूछ रहा हूँ, शिक्षा नीति बदलने की बजाय जो पूर्व की जो शिक्षा नीति थी हमारी 2009 की शिक्षा नीति करें, तो अगर वही पूरी लागू नहीं हो पाती है हर बार और नई शिक्षा नीति ला देते हैं, तो ऐसा नहीं लगता कि युवा जो छात्र हैं, जो तैयारी करते हैं, शिक्षा मित्र हैं, उनके ऊपर जोर नहीं पड़ता है क्या इस मामले में?
देखो, इन चीज़ों से जो प्रतियोगी परीक्षाओं के कंपटीटर हैं उनके कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बेसिक जो क्लासों में बच्चे पढ़ते हैं ट्वेल्थ तक, उनकी ये शिक्षा नीति होती है। यहाँ पे क्या है, बहुत विषमताएं हैं। हर प्राइवेट स्कूल वाला अपनी अलग यूनिफॉर्म, अलग सिलेबस, अलग टाइम टेबल, सब कुछ अलग लेके चलते हैं। ये सरकार को फॉलो नहीं कर रहे हैं। नई नीति में ये क्या है कि जो भी किताबें होंगी एन की वो एक ही सिलेबस होना चाहिए पूरे देश में, ताकि लोगों को ये बार बार किताबें खरीदने का झंझट ना हो, ज़्यादा कम का झंझट ना हो। सरकारी स्कूलों में पाँचवीं आठवीं के बच्चे तीन तीन चार चार किताबों से पढ़ रहे हैं, जबकि प्राइवेट स्कूलों में इतना भारी भरकम बैग बना रखा है बीस बीस किलो वजन का। तो ये जो विषमता है इसको थोड़ा नज़दीक करने की कोशिश कर रही है सरकार शिक्षा में सुधार कर करके।
अमित शाह जी ने खैरथल में रैली की थी, उस दौरान मेरी मुलाकात आपसे एक बार हुई थी और आपने कहा था कि हमें डबल इंजन की सरकार चाहिए, तो जो किशनगढ़ बास का जो इंजन है वो तो नहीं जा पाया विधानसभा में। अब ऐसे के अंदर आप अलवर लोकसभा का जो इंजन है वो भेज रहे हो, तो जो किशनगढ़ बास की जो कमी है इंजन की, क्या वो पूरी कर पाएंगे भूपेंद्र यादव जी?
बिल्कुल होगा। भूपेंद्र यादव जी ने अब भी किशनगढ़ बास में कमी नहीं छोड़ी है। अगर आप उनके जो राज्यसभा सांसद का कोटा है आप उसके डाटा लोगे तो यहाँ करीबन करीबन उन्होंने सात आठ करोड़ रुपए दिए हैं किशनगढ़ विधानसभा में। तो जब वो राज्यसभा सांसद रहते हुए इतना पैसा दे सकते हैं तो फिर वो जब यहाँ से सांसद बन जाएंगे, लोकसभा में चले जाएंगे और मंत्री पद उनको हंड्रेड परसेंट मिलेगा, तो वो फिर अलवर ज़िले का ध्यान रखेंगे, क्यों नहीं रखेंगे? बहुत विकास करेंगे। डबल इंजन की सरकार है और डबल इंजन की रफ्तार से ही विकास करेंगे।
तो ये थे मेरे साथ अलवर के जो अलवर लोकसभा के व्यक्ति हैं कृष्ण जी। अगर हम बात करें तो यहाँ के लोग अभी भी भूपेंद्र यादव को समर्थन दे रहे हैं। कारण केवल एक है कि मोदी की गारंटियाँ, मोदी पर विश्वास। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय हिंद, जय राजस्थान।